नमस्कार दोस्तो मेरे नाम इंजिनियर विने राय है और आप देख रहे हैं करियर डिफेंस स्कूल अमबाला दोस्तो इस नई वीडियो में आपका स्वागत करता हूँ दोस्तो आज इस नई वीडियो में हम लोग बात करेंगे सैनिक स्कूल नालंदा के रिजल्ड के बारे म तो दोस्तों इस वीडियो में class 6 और class 9 की जो merit list है वो मैं आपको show करूँगा और medical के दोरान आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है वो सारी जानकारी मैं आपको दूँगा तो अगर आप बिहार से belong करते हैं और अगर आपके बच्चे ने class 6 और class 9 का paper दिया था सैनी स्कूल का तो ये वीडियो आपके लिए है पांच जनवरी को जो paper conduct किया गया था उसके result उसके परिणाम आपके सामने है इसमें आप category wise SC, ST, defense, home defense, other defense ये सारा आप चेक कर सकते है सबसे important point क्या है कि medical exam कब होगा तो आप यहाँ पर देख सकते है medical exam 24 February 2020 से लेकर के 4 March 2020 के बीच में conduct किया जाएगा दूसरा सबसे important point है कि medical exam कहां पर होगा military hospital गया बिहार में तो जो भी बच्चे हैं वो वहाँ पर तयारी करके जाएं क्योंकि 2 से 3 दिन का समय military hospital में लग जाएगा medical का पूरा जो प्रोसेस है वो लंबा प्रोसेस है अपनी तयारी करके जाएं सुबह साड़े साथ बज़े आपको report करना है और आपको यह चीज ध्यान देना है कि 24 February से लेकर के 4 March के बीच में आपको active रहना है कहीं ऐसा नहों कि आपका medical exam मिस हो जाए बहुत सारे ऐसे भी बच्चे है पता ही नहीं चलता और जिन बच्चों को merit जो ही merit list आई इसके लिए आपको call letter भी भेजा जाएगा तो आप यहाँ पर roll number 6th class का जो देखे roll number है वो 5 से start हो रहा है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सबसे ऊपर जो है बहुत ही कम बच्चों को select किया गया है reason क्या है नाहिंद class में seats बहुत कम होती है सिछर्ड ही होती है जिसमें बच्चों को select करना होता है 6th class में क्या होता है seats ज़्यादा होती है तो ज़्यादा बच्चों को select किया जाता है अब यह नीचे आप देख सकते हैं कुछ important instruction दिये गए तो मैं आपके साथ share करूँआ जैसे यहाँ पर बताया जा रहा है call letter are being sent to the shortlisted candidates individually by registered post यानि जो भी बच्चे select हुए है उनको registered post office के माध्यम से call letter भेजा जाएगा अगला point क्या कहता है जिन बच्चों को the school administration assume no responsibility for late non receipt of call letter by the individuals due to postal delay यानि अगर किसी का post उसको नहीं मिलता है तो इसमें school की कोई जिम्यदारी नहीं है क्योंकि वो जो डिले किया गया है वो post office के माध्यम से डिले होता है तो इसमें school की कोई जिम्यदारी नहीं है तो आप school के touch में रहेंगे तो आपको पूरा support मिलेगा और आप 741-9999228 पर भी call कर सकते हैं आप हमारे school का जो scholarship test है उसके लिए भी apply कर सकते हैं 22 March 29 March और 5 April को scholarship test conduct किया जाएगा और करीब 60 बच्चों को free पढ़ाया जाएगा 2019 में 31 बच्चों को free पढ़ाया गया था 2020 में 60 बच्चों को हमारे विद्याले में free पढ़ाया जा रहा है इसमें असा बत आया जा रहा है कि आप लोग भी जानते हैं देख सकते हैं कि जितने बच्चे हैं जितनी सीट्स हैं उसके अकॉर्डिंग लिए तीन गुना जादा बच्चों को बुलाया जाता है मेडिकल में अपियर होने के लिए आपेरिंग बिफ़र दे मेडिकल एक्जाइम बोर्ड दस नॉट कांफर गैरेंटी अडमिशन यानि जो मेडिकल बोर्ड है वो किसी बच्चे की अडमिशन की गैरेंटी नहीं लेता है seat बहुत कम होती हैं बच्चे बहुत जादा होता है तो इस तरह की जो बाते हैं वो parents को भी समझनी है the admission will be based on final merit list and subject to the medical fitness as per availability of vacancies यानि जो बच्चों को select किया जाता है वो final merit list की अदार पर medical fitness की अदार और number of vacancies के अदार पर बच्चों का चयन किया जाता है fourth point समझते हैं the candidates of the candidate of the candidates will be cancelled cancelled in case of failure to appear before the examination board on the stipulated date and time यानि अगर कोई बच्चा अपने date और time से पहले पहुंचता है तो ऐसे बच्चे को medical board के द्वारा cancel कर दिया जाएगा उनका admission cancel कर दिया जाएगा next point the candidate could be ordered for withdrawal from the school even after the admission कोई भी बच्चा अपनी admission को admission होने के बाद भी अपने आपको withdraw कर सकता है if it is found that any stage at there any information detail submitted by the candidate, parents and अच्छा किसी भी बच्चे को जो भी बच्चा admission लेता है उसका admission admission होने के बाद भी cancel कर दिया जाएगा अगर कहीं पर पाया जाता है कि उसने जो अपनी जानकारी है अपनी जो डिटेल्स है candidate ने पेरेंट्स ने उसके गार्जन ने गलत जानकारी दिये तो अगर आप किसी भी तरह की गलत जानकारी देते तो आपका admission cancel कर दिया जाएगा जो सैनिक स्कूल सोसाइटी है जो सैनिक स्कूल नालंदा पूरा राइट होता है दा कैंडिडेट हूँ दा कैंडिडेट हूँ एक मिनट येस दे कैंडिडेट हूज रोल नमबर आर गिवन अबव बट नॉट इन कोई ऐसा बच्चा है जिसका रोल नमबर उस्को काल नहीं तो पहुंचने है कैंडिडेट आरएड्वाइस स्कूल स्कूल नालंदा में कॉल करना है अर अपना patient in best medical condition तो गैंदिदेट को ऐसा एडवाइस किया जाता है कि उनको medical बोर्ड के पास best condition नि यही पूरी तहीरी बेस्ट कंदिशन का मतलब किया है कि आपका proper documents होनेचा आपका ID proof होना जाए आपका date of birth certificate होना जाएँ जो आपका एमसी से रिकॉगनाईज होता है, मुनिशिपल कॉपरेट से रिकॉगनाईज होता थी, आपको पता होना चाहिए, अगर माली जो कोई अधर स्टेट कोटा की सीट खाली रह जाती है, आपको क्या करना है, इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, बैल आइकन को दबाना है, और हमारा Android आप जरूर इंस्टॉल करना है, और दूसरा WhatsApp पे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, उन अपने फ्रेंड्स के साथ, जो WhatsApp पे जिन्होंने सैनी स्कूल क्लास 6th और 9th क्लास का पेपर दिया है, जो सैनी स्कूल के लिए इंट्रस्टेड है, उनको भी जानकारी मिलेगी, कुछ सीखने को मिलेगा, और स्कॉलर्शिप टेस्ट के लिए जरूर एपलाई कीजिए, हमारा जो स्कॉलर्शिप टेस्ट है, वो कंड़क्ट किया जा रहा है, रेजिस्ट्रेशन आपको करवाना है, एक लाग दस अजार रुपे में रहना, पीना, खाना, बुक्स, बैग, मटीरियल, ड्रेस, सब कुछ आपको प्रोवाइड किया जाता है, होर्स राइडिंग, स्विमिंग, NCC की ट्रेइनिंग, स्मार्ट क्लासेज, मंथली एजुकेशनल ट्रिप और इसके अलावा, बच्चों को साल में एक बार बाहर इंटरनेशनल ट्रिप के लिए लेकर जाता है, स्कॉलर्शिप टेस्ट अगर आपका बच्चा क्लियर करते हैं, तो आपको फ्री पढ़ने का मौका मिलेगा, थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग दिस वीडियो, जै हिंद, जै भारत, 741-99999928 पर कॉल करके आप कोई भी जानकारी ले सकते, थैंक यू सो मच,